यह लगा जाएगा जिप्याज शीका गुजराद में बेन हो गई और हम मोटा भाई किसे बोलो ना स्टैपल चट्नी जो की महारास्त्रा में चलती ही चलती है यह बाई साथ लुक आड दिस काई सीरिस्टी कहा रहो मैं इतनी ज्यादा यूज कॉंटिटी में दबेली हमने कभ यह पोई चट्नी है मीठी जट्नी तामाटर वाली मीठी चट्नी अब इतने सारे नारियल पीने के बाद आप मेरे को चीर कुछ खाने के लिए तो कहां पर आया है वह रतन पॉड पॉड इसे गली को गहते हैं यहां पर और यह क्लोथ मार्केट आइस का उपर बोड देख होगे क्लोथ मार्केट के नीचे एक बैठाट अले भाईया और वह कौन से आप दिखाता हूं यह है वह कार्ट और यहां मिलती है वह फेमस दावेली और मैं कहा रहा हूं कि दावेली बंती कैसी है पूरा का पूरा प्रोसेस दिखाता हूं को आप देखके वाला कि खुश ह होजेगा दिल खुश होजेगा जिसका खाने का मन नहीं भी खरेगा वह भी खालेगा कॉंटिटी बहुत जादा बनती है यह इनका मेरे सामने तीसरा वह चाहिए अब बनवाते हैं अपनी दावेली पैर उससे पहले आपको दिखाता हूं है की बंती कैसे तो यह देखो जन आप देख रहे हैं कि अभी 10% भी भी नहीं है यहां पे खड़े होने की जगा नहीं लगती कम से कम सतर से असी सो बंदे यहां लगे रहते तो यह कैसे बन रही है आप वो दिखाएंगा पूरा प्रोसेस की एहमदाबाद में आये हैं तो भाई दावेली खाना बनता है ना यहां का मक्षन चीज और आलू मसाला जो यह दवेली बीडलता है वो तो मस्ट रहे है तो यह लगरी है बढ़िया तरीके से दवेली एक साथ लग रहे हैं कि एक दो तीन चार पांच छे साथ आट नो दस ग्यारा बारा तेरा पंद्रा बीस पच्चिस पच्चिस दवेली होती है और यह इनका प्याज है साथ में इनके बास भी है अपना वो मुफली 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 यह है पुरा मुफली अभी आपको दिखाते हैं पूरा प्रोसेस कैसे बन रहा है जी अब यह देखिए चटनी लगा के बन ऊपर अले बन को चटनी लगा के हटाया जाएगा सारे के सारे कवर उतार लिया है यह देख वाई यह लस्टन की चटनी लग रही है यह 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 आलू मसाला एक बन क्यूपर लगाया जाएगा बढ़िया तरीके से यह देखिए लोजब दिखात वड़ा पास जा पास यह देखिए कॉंटिटी की कमी नहीं है दबेली के 25 रुपे अगर ले रहे हैं तो 25 माल भी डाल रहे हैं अभी पूरा पूरा देखना एंड तक क्या क्या डाला जाता है इसके अंदर तो भाई आल्मोस हर किसी पर लग चुका है मुझी करना मेरे काल से पहली ऐसी शॉप होगी जिसके अंदर मक्खन नहीं लगा जाना वरना क कितना मक्खन लगाते हैं वह सेंविच पर मक्खन दिखा था पॉलिजिन सेंविच अब आगे का प्रोसेस देखो कि क्या होता है अब यह देखना अब इसके उपर लगाई जाएगी फ्राइड मसाला मूफली जी हाँ हर एक दबेली पर लगेगी मात्र 25 रुपे कीमत है और कभी यहां पर राये रतनपूर तो ट्राय जरूर करना किसे से भी पूछ सकते हो वह फेमस दबेली वहले कौन है यह आपको कोई भी बता देगा एंट्रेंस गेट के उपर ही है जो कि क्लोथ पार्केट है यह लगा जाएगा जिप्याज कि वहाँ भाई वहाँ और मनी कह रहा है कि मैं 25 खा सकता हूं एक साथ और मैं गहरा हूं नहीं खा सकता हूं पट्चिस तीस करते हैं अब आगे का प्रसेस दिखाते हैं कि सारे के सारे अल्मोस्ट तवे पर रखे जाएंगे उस पर गरम होता हलका सा और यह देशी की जोबी डालते हैं उसको डाल गे तो यह देखो भाई हलका सा ओईल डाला जाता है और उसको फ्राइब कर जाता है यह तो अब यह सारी के सारी दबेनी जूंसियों तवे के उपर आजाएगी और फिर दुबारा से एक नया बैच बनाया जाएगा अब आज खड़े जो बर बन दो बर बन दो बैच बन चुके यह तवे पर रखना भीया सारा अब यह दो अब यह देख इस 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 कितना देर में खताम हो जाएगा इस इस तो दस मिनट में सारी दबेली बिक जाएगी अब आइसा लुक आड़ देस काई सीरिस्टी घरो मैं इतनी जादा यूज कॉंटिटी में दबेली हमने कभी बंते देखी भी हो ना बर कंजम्शन नहीं देखा कि दो मिन्ट में जली जली बिक जाए अब हम करें टेस्ट मनी सिखा ठीका पता कि कैसे लागा टेस्ट शिख अब हो भी है अब यह यह दाबेली यह पहले वड़ा पाउट रहें करें स्टफिंग दिखा जाता हूं मैं वड़े की स्टफिंग है बढ़िया तरीके से अब है कि अब अब कि मिरा स्पाइशी निया अब अब यह देखो भाई चटनी यह जुनसी है यह पोई चटनी है मीठी मीठी वली टामाटर वली मीठी चटनी तो यह बार-बार फिलिंग होती रहती है अच्छा तो आगरम बहुत है अ अब क्या चटनी है वैसे गरम की होते क्योंकि वैसे तो फ्रेश देते हैं एकदम अच्छा एकदम फ्रेश है वह हमारे महां पे दिली में जले जाओ ना अम रिस्टर नहीं चले जो ठंडी चटनी मिलती है नॉर्मल टेंपरेचर जोता है पर यह सारी पर यह सारी गरम है त कशी मूफली पलटने का है कुछ tape it a kind यह तो यह यह थोड़ी शी पाइसी था ही अगा माहराश्रे की फेमेस चपके है एक तरीके से बोलो ना स्टैपल चटनी जो की महारास्त्र में चलती ही चलती है यह वो है तो अब हम लगवाते हैं अपनी दबेली यह एक दबेली लगाना अब देख कैसे लगा रहे हैं और यह दबेली गरम और एक दम बढ़िया तरीके से और अब हम करेंगे टेस्ट दबेली को मात्र 25 रुपे कीमत है और अब बड़ा पाव भी मिलता है यहां पर अगर आप बड़ा वो लोगे बड़ा भी मिल जाएगा तो शीका यह लगा तेरी यह दबेली तो यह देखो भाई यह आ गई है हमारी दबेली 25 रुपे कीमत है अब में आपको पहले स्टफिंग दिखाता हूं कि कैसे लग रही है कि आई कि मुफली है हरी चıtनी है लगा लसन की छटनी है सब तु होगा कि आपको हर शॉप पर मिलेगी हो यहां पर है कि अगर कि दूसरी चीज है कि हल्की सपाइसी है इतना जाता स्पाइसी नहीं हो भी सिर्फ में भी चलिकों कि मैं लेसं की चितनी साथ में ले रहा हूं कि देखने में बहुत पाइसी लगले चुक देखने में काफी सपाइसी आखर भी अज़िए वह लाद चक्नी है इसके खालोके तो जो सपाइसी लगा नहीं तो फॉलाटाभ कि यह वह वाजराउ के लेंस पाइसे नहीं आटिए थाव कैसे भी स्पाइशी नी खा पदी गार्लिक तो या फ्लेवर है अभी बननी आदे रस्ते वा में पुरी गार्लिक के मार्केट रगी दी मंदो भर भर की लसन्ट आप जिंजर और गार्लिक अफूंप सा रहा है बहुत बहुत बढ़ी है एक रीन चैट्नी और स्वीट चैट्न परफेक्ट कितन साल प्रहना शॉप हो गई यह 29 साल पुरहना चैट्टी नाइए 29 से स्टार्ट आप की रहा है गाक ही बहुत बढ़ी है तो मैं बेसिकली देख रहा है आपकी शॉप पे यह वड़ा पाव मिलता है यह मिलता है और यह जो जगह है इस जगह कर कहते है है और यह क्लोथ मार्कीट के बार ही बैठे है इनका कार्ट है अर यह शॉप भी है रतनपूर के जब बार ही है रतनपूर प्रट रतनपार अधरी पाल कुछ कि रही है